हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए न्यू और बहुत ही यूज़फुल टिप्स लेकर आई हूँ जो आपके बहुत काम आएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पसंद आएगा तो एक लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहली टिप है मेरी नेल पेंट को लेकर। नेल पेंट लगाना हम सभी गर्ल्स को, लेडीज़ को बहुत पसंद होता है और हमारे पास तरह तरह की नेल पेंट्स होती है। हम शादी पार्टी में जब भी जाते हैं तो अपने ड्रेस के मैचिंग की नेल पेंट लगाते हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि कई बार या तो हमारे पास नेल पेंट रिमूवर ख़त्म हो जाता है या हमारे पास सारा कॉस्मेटिक का सामान होता है लेकिन हमें रिमूवर ख़रीदना याद ही नहीं रहता। तो उस टाइम पर जब हमें नेल पेंट चेंज करने में बहुत दिक्कत आती है। अगर आप कहीं पर शादी पार्टीज़ में किसी के घर जा रहे हैं, अगर आपके पास नहीं है तो उस समय पर आप इस हैक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर नेल पेंट रिमूवर ना होने के केस में आप परफ्यूम का यूज़ कर सकते हैं। परफ्यूम से आप बहुत ही आसानी से नेल पेंट को रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर एक फिंगर में मैंने आपको नेल पेंट लगा कर दिखाया है और जब तक ये नेल पेंट सूख रहा है तब तक जो बाकी फिंगर में मेरे नेल पेंट लगा हुआ है उसको मैं रिमूव करके दिखाती हूँ। इस हैक को आप ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल हैक है, मुझे बहुत पसंद आया है ये, तो आप भी ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। और परफ्यूम को डायरेक्ट नेल पेंट पर स्प्रे करके या कॉटन में स्प्रे करके बहुत ही आसानी से आप अपने नेल पेंट को रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर ये नेल पेंट मैंने आपके सामने लगाया है और इससे नीचे भी एक नेल पेंट ऑलरेडी लगा हुआ था, उसी पर मैंने इसे लगाकर आपको दिखाया है। और ये देखिए, बहुत ही आसानी से जो हमारा नेल पेंट है ये रिमूव हो जाता है। आप इस हैक को ज़रूर अपने घर में ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल हैक है। क्योंकि अगर हम कहीं पर भी जाते हैं तो परफ्यूम तो सबके पास होता है और परफ्यूम हमारे पास भी कई बॉटल्स रखी होती है, लेकिन अगर नेल पेंट रिमूव करने का अगर हमारे पास नहीं है तो इस हैक को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यूज़फुल हैक है। तो आई होप आपको पसंद आया होगा, पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर करना। तो देख सकते हैं कि कितने आसानी से नेल पेंट हमारा रिमूव हो गया है। तो है ना बहुत ही useful ideas. और चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट बहुत ही यूज़फुल टिप।
तो यहाँ पर दूसरी टिप है मेरी Vaseline और परफ्यूम को लेकर। विंटर के टाइम में अगर आप अपने परफ्यूम को लॉन्ग स्टे कराना चाहते हैं, क्योंकि हमने कई लेयर कपड़े पहने होते हैं, तो परफ्यूम की फ्रेगरेंस कंटिन्यू बनी रहे, इसके लिए जहाँ पर भी आप यूज़ करना चाहते हैं, शोल्डर पे, नेक पे, आप इस तरीके से थोड़ा सा Vaseline लेकर रब कर देंगे और इसके ऊपर परफ्यूम स्प्रे करेंगे तो आप देखेंगे कि काफ़ी लॉन्ग टाइम तक परफ्यूम की फ्रेगरेंस बिल्कुल फ्रेश बनी रहती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यूज़फुल है कि इस तरीके से थोड़ा सा परफ्यूम लगाकर आप रब कर देंगे तो बहुत ही लॉन्ग टाइम के लिए परफ्यूम की फ्रेगरेंस बनी रहती है। बहुत ही यूज़फुल है क्या, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट बहुत ही यूज़फुल टिप।
और नेक्स्ट टिप है यहाँ पर मेरी earing को लेकर। हम लोग आर्टिफिशियल earing या गोल्ड की earing पहनते हैं, हमें पहनना पसंद भी होता है और कई बार शादी पार्टीज़ में हम काफ़ी हैवी हैवी earing पहनते हैं तो उसके लिए हमारे कान में आपने देखा होगा कि कई बार काफ़ी तेज़ दर्द होने लगता है या कई लोगों को तो आपने देखा होगा कि जो आर्टिफिशियल earing होती है उससे उनके कान में न पस सा पड़ जाता है या जख्म हो जाता है। तो दो बहुत ही यूज़फुल टिप लेकर आई हूँ जिससे ये सभी परेशानी आपकी दूर हो जाने वाली है। तो कई बार आपने देखा होगा कि जो earing गोल्ड वगैरह के हम पहनते हैं तो इसके पीछे की जो डंडी होती है काफ़ी मोटी होती है और उस टाइम पर हमारे कान में ऐसे दर्द सा या जख्म सा होने लगता है। तो आप थोड़ा सा Vaseline लेकर earing पे लगा दें या कान में आगे पीछे से लगा लेंगे तो जो earing है बहुत ही आराम से आपके कानों में फिट हो जाएगा और इससे आपको कोई दर्द या परेशानी भी नहीं होगी। और इसी के साथ earing को लेकर एक और टिप शेयर कर रही हूँ। हम लोग जब भी किसी शादी पार्टी में हैवी आर्टिफिशियल earing पहनते हैं तो आपने देखा होगा कि आर्टिफिशियल earing पहनने से हमारे कान बहुत ही ज़्यादा रेड हो जाते हैं या पक जाते हैं। कई लोगों को तो आपने देखा होगा कि कान में ऐसे पस से निकलने लगते हैं। तो उस टाइम पर आप कोई भी लहसुन की एक गांठ ले लीजिए या इस तरीके से लहसुन की एक कली ले लीजिए और जो earing आप पहनना चाहते हैं उसे चार से पाँच बार इस तरीके से लहसुन में चुभोएंगे तो इससे बहुत ही अच्छे से जो लहसुन का जूस है वो earing पे लग जाएगा और अब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे यूज़ करने के बाद आप देखेंगे कि आपके कानों में कोई भी दर्द नहीं होगा या जो कान पकने की प्रॉब्लम होती है वो नहीं होगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यूज़फुल टिप है और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको इनमें से कौन सी टिप पसंद आ रही है। और चलिए एक और बहुत ही यूज़फुल टिप आपके साथ शेयर कर रही। तो ये टिप उन लोगों के लिए है जो शादी पार्टी में हैवी मेकअप नहीं करना चाहते, ना ही कोई हैवी बेस लगाना चाहते हैं और चाहते हैं चेहरे पर थोड़ी सी लाइट रहे, चमक रहे। तो आपने थोड़ा सा Vaseline लेना है। थोड़ा सा Vaseline लेकर उसमें आप एक हाइलाइटर जो बिल्कुल ही लाइट पिगमेंटेड हो उस तरीके का हाइलाइटर लेकर और उसे Vaseline के साथ मिक्स करके फेस पर लगाएंगे तो आपको कोई भी हैवी बेस लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्किन में एक बहुत ही अच्छी सी लाइट, एक बहुत ही अच्छी सी शाइन आ जाएगी जो देखने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। आपने थोड़ा सा Vaseline इस तरीके से लगाकर और ज़रा सा हाइलाइटर, यहाँ पर देखिए मेरे पास ये लाइट कलर का सिल्वर कलर का हाइलाइटर है और इसे लेकर हल्का सा आपने Vaseline के साथ मिक्स करके लगा लेना है। बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि कोई बहुत ही ज़्यादा आपने हैवी कुछ लगा रखा है और बहुत ही अच्छी चेहरे पे एक शाइन सी रहती है। तो आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए कितने अच्छे से ये ब्लेंड हो गया है और बहुत ही अच्छी शाइन आती है, बहुत ही अच्छा लगता है फेस हमारा।
तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये सभी टिप पसंद आए होंगे। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका फेवरेट कौन सा टिप है। और चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.